वरिष्चिक राशी वालों स्वावत याव शभी का आपके अपने यूट्यूब सेनल में दोस्तों ब्रम्हा विश्णू महिस ने कर दिया फुल सपूर्ट फैशला अब आपके हाथ में हैं जीहा वरिष्चिक राशी वालों जरा सोच समझ कर कदम उठाईएगा क्योंकि दो बोस्तों आने वाले अगले साथ दिनों में दूस्मणों को करारा जबाब मिलने वाला है जू भी आपको खरी-खोडी शुनाते थी वे भी अब आपके सामने मिठा-मिठा बोलने वाले हैं जीहा वरिष्चिक रासी वालों धरती पर ही अब आपको श्वर्ग का शुख मिल जी हाँ दोस्तों कहने का ताथ पर है कि जिसकी चाहत आपको बहुत दिनोशी था वो चाहत वो इक्षा अब आपकी पूरी होने वाली है जी हाँ वरिस्षिक्रासी वालों वीडियो बड़ा ही खाश है और आपकी पूरी कुंडली विसलेशन करने के बाद आज की इस वीडिय में हम आपको वो बाती बताने वाले हैं वो जानकारी देने वाले हैं जो कि दोस्तों आप अभी तक इनसे अंजान थे अगर आप शमय रहते जान लेंगे तो दोस्तों यकीन मानगे आपको इस धर्ती पर स्वर्ग जैसा महसूस होने लगेगा स्वर्ग का शुक मिलने लग जी हाँ दोस्तों दोस्तों वीडियो में सब कुछ विस्तार से बताएंगे परंतु उष्य पहली जो भी सच्चे सिव भक्त हैं भगवान सिव से शच्चा प्रेम करती हैं वो दिल से मानती हैं तो अपने इन प्यारे हाथों से वीडियो को एक लाइक जरूर परदान किजिए और साथ ही नीचे दिये गए कमेंट बॉक्ष में ओम नमह शिवाई जैसिव संभू जरूर लिखेगा दोस्तों इससे कुछ भी आपका खर्च नहीं होगा बस थोड़ा सा भगती भाव आपको प्रकट करना है फिर देखिए दोस्तों आपके कैसे घर बैठे बैठे शारे बिगडे काम बनने लगते हैं जी हाँ दोस्तों दोस्तों वीडियो को स्टार्ड करते हैं भगवान श्री कृष्ण के एक बहुत ही अच्छे अनमूल विचार से देखिए दोस्तों गीता में भगवान श्री कृष्ण ने कहा है फोक मार कर दिये को बुझा सकते हैं अगर आपको देखकर कोई जलता है आपकी खुसियां किसी को बरदास्त नहीं होती है तो उसे जलने देना क्योंकि दोस्तों जलने वाला एक दिन खुद अपने आप बुझ जाता है बात अगर आपको समझाई हो इन जानकारियों से आप सहमत हैं और भगवान स्री कृष्ण के ए अनमोल विचार अगर आपको अच्छी लगी हो सच्ची लगी हो तो अपने इन प्यारे हाथों शे वीडियो को लाइक जरूर करें और उनके लिए नीचे दिया गए कमेंट बॉक्ष में लिखे दें राध ही राध ही जैसी कृष्णा जै हो सावरिया सेट की आई ये रोज आत्म बल और आत्म विश्वास से किसी विशेश मुकाम को हाशिल करने में सक्षम रहेंगे वही दोस्तों विद्यार्थी को अपने मेहनत के अनुकुल परिणा मिलेंगे वही दोस्तों अगर आपकी सावधानी को लेकर बात करें तो यह समय दूसरों की नकल करने की जगह अपने खुद की योजना पर विश्वास बनाई रखना आप के लिए जरूरी रहेगा। इसलिए अपने वैभार के लिए मनन और चिंतन शरूर करें। धार्मिक गतिव एदियों में भी दिखावे जैसे प्रविर्टीशे अभी आप दूर रहने का प्रयाश करें। तो आपके लिए अच्छा रहेगा। एहम और गुश्य के इस्तती अपने शौभाव में कभी भूल से भी ना आने दे। अन्य था इस तेर नजदिकी लोगों के साथ शंबंध बिगड़ सकती हैं। भूमि संबंधिक कारियों में जादा लाब की उम्मिद आपको इस समय होशकता है। लेकिन आपको बस जरा ध्यान रखना होगा। परिस्ततियों से किसी भी परकार की समय अभी आप समझोता ना करें तो अभी आपके लिए अच्छा रहेगा। इसके उपराउंत आपके लिए जो समय होँगी आपको बताना चाहेंगी। अगर आप इस समय किसी भी परकार की योजना बना रहे हैं तो आप इस समय दूसरों पर ज्यादा प्रात्मिकता ना दें। अन्यथा आप किसी की बहकावे में आ सकती हैं और किसी नजदी की संबंद के साथ परिवारिक मामलों को लेकर कुछ वात विवात की स्थिती बनाने की असंका बन रही है। आपके लिए उतना ही बैटर रहेगा किसी से भी अभी आप राय ज़्यादा ना लें तो अभी आपके लिए ही अच्छा रहेगा। वही दोस्तों आपके लिए जो समय होंगे यहां समय समाजिक दाइरा बढ़ेगा आपके वैक्तितप में भी शकारतमक बदलाव देखने को मिलेगा। कोड सम्मंधित कोई कारिवाही चल रही है कोई काम आपका बहुत दिनों से अटका हुआ था तो वो फैसला अभी आपके पक्स में होने की पूरी संभावनाई बन रही है बच्छों की कोई समस्या चल रही है तो उश्य आप अपने कारियों को एकाग्रिशीद होकर हो तो आपके लिए अच्छा रहेगा आर्थिक इस्तिति को ठीक करने के लिए अपने खर्चों पर नियंत्रन रखना बेहत जरूरी है यूवा वर्ग नकरात्मक प्रविर्टी के मित्रों से अभी आप जो है दूरी बना कर रखें क्योंकि वे आपको भी सफल नहीं होने दें इसलिए दोस्तों हमारी आप से सला है ऐसे लोगों से आप दूरी बना कर रखेंगा तो अभी आपके लिए अच्छा रहेगा वहीं दोस्तों ब्यवशाई गति बेदियों में ज्यादा सुधार आने की उम्मिद अभी आपको नहीं है बस धहरी बनाई रखना होगा आपके साबित होंगी और कारे परनाली में भी सुधार आएगा अधिकतर काम वेवस्थित रूप से होते जाएंगे नौकरी पैसा लोगों के उपर आज जो है कोई खास जिम्मेदारी आ सकती है और उन्हें बखुबी तरीकिश उन्हें निभाना होगा और उन पर जादा से जाद दिहान देना होगा वही दोस्तों आपके लिजो समय होंगी आपके कैरियर विजनस के लिजो समय होंगी यह समय मार्केडिंग शंबंधित कामों में व्यास्तता रहेगी लेकिन दोस्तों अपनी गतिवीधियों को और योजनाओं को किसी के समक्स उजागर ना होने दे अग अगरी पैसा लोग अपनी फाइली और डोक्योमेंट्स को शंभाल कर रखें। किसी भी प्रकार की कोई गड़वडी या फिर जांस परताल हो शकता है। इसलिए आप उसे अपने दायर में रखें तो अभी आपके लिए अच्छा रहीगा। वही दोस्तों अगर आपकी लव पैमियों की वजह से दोरियां आशकती है। इस बात का अभी आपको जादा धियान देना होगा। यही आपके लिए बेटर रहेगा।